Welcome to drashti tech. आज हम लोग स्टडी करेंगे next topic, that is origin of soil. Okay dear, आपने देखा कि इससे पहले आपने जो लेक्चर देखा उसमें आपने देखा कि सॉइल क्या होती है और soil mechanics का कॉन्सेप्ट क्या है। Basic definition of soil mechanics आपने स्टडी किया। आज हम लोग इस लेक्चर में स्टडी करेंगे पूरा ओरिजिन ऑफ सॉइल, और ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है बहुत। इस टॉपिक से हमेशा क्वेश्चंस पुटअप हुए हैं जेई एग्जाम में, एई एग्जाम में, है ना। तो क्या है कि टॉपिक का नाम आपका ओरिजिन ऑफ सॉइल, और आप प्रॉपर इसके नोट्स बनाइएगा, ठीक है ना। ओरिजिन ऑफ सॉइल, सॉइल की उत्पत्ति कैसे होती है, ये एक क्वेश्चन है जो कि जनरली चैप्टर ही है। सॉइल क्लासिफिकेशन के नाम से आप कह सकते हैं इसको, क्लासिफिकेशन ऑफ सॉइल भी आप जनरली आपको मिल जाएगा इसमें। तो ओरिजिन ऑफ सॉइल की बात करें तो हमको मालूम है कि सॉइल की जो ओरिजिन होता है वो कहीं ना कहीं रॉक से होता है। Weathering of rocks comes to formation of soil. आप कह सकते हैं कि जो रॉक है आपके पास, ये क्या है, रॉक, और जब इस रॉक की वेदरिंग होगी, जब इस रॉक का क्या होगा, वेदरिंग होगा, तो क्या मिलेगी आपको, फॉर्मेशन ऑफ सॉइल। ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। ये बेसिक डेफिनेशन है कि सॉइल की उत्पत्ति कैसे होती है। मृदा का जो मृदा है उसकी उत्पत्ति कैसे होती है, चट्टानों के अपक्षय से या अपक्षरण से आपकी उत्पत्ति होती है। जब चट्टान टूटती है तो जनरली क्या है, फॉर्मेशन ऑफ सॉइल होता है। बट टेक्निकली बात करें हम लोग तो जो वेदरिंग होती है वो तीन तरह से होती है। कैसे होती है? तीन तरह से होती है वेदरिंग। आप प्रॉपर नोट्स बनाइएगा इसके। पहली वेदरिंग जो है वो है फिजिकल वेदरिंग, फिजिकल मतलब भौतिक। दूसरी जो है आपकी वो है केमिकल वेदरिंग, मतलब रासायनिक। थर्ड जो वेदरिंग है वो है आपकी बायोलॉजिकल वेदरिंग, जैविक, ठीक है ना। तो केमिकल वेदरिंग, बायोलॉजिकल, फिजिकल, ये तीन तरह की वेदरिंग होती है। इससे क्या है, फॉर्मेशन ऑफ सॉइल होता है। अब देखिए फिजिकल वेदरिंग है तो क्या है। जब फिजिकल वेदरिंग की आप बात करते हैं तो पॉइंट यहाँ पे ये आता है कि यहाँ पर टेम्परेचर एंड प्रेशर, जब temperature and pressure role play करते हैं, जैसे आप कह सकते हैं फ्रीजिंग, ये टेक्निकल टर्म्स है, फ्रीजिंग एंड थोइंग की जब बात करते हैं हम लोग तो क्या है आपका, फिजिकल वेदरिंग हो रही है आपकी। केमिकल वेदरिंग में रिएक्शंस की बात होती है, किसकी बात होती है, रिएक्शंस के, जिसमें H2O, hydrogen और ऑक्सीजन, that water, जहाँ वाटर रोल प्ले कर रहा हो वहां पर क्या है, केमिकल वेदरिंग है। एसिड्स, एसिड रेन्स, तो आप कह सकते हैं यहाँ पर oxidation, reduction, oxidation, reduction and carbonation, ये जो प्रोसेस यहाँ पर हो रही है और इसकी वजह से फॉर्मेशन ऑफ सॉइल अगर हो रहा है तो आप बोलेंगे केमिकल वेदरिंग है। देखिए फिजिकल वेदरिंग जब भी आप बात करेंगे, ऑब्जेक्टिव आता है ना कि और किस चट्टान के डिसइंटीग्रेशन से रॉक बनती है या किस चट्टान के डिकम्पोजिशन से सॉइल बनती है, तो डिसइंटीग्रेशन जो वर्ड यूज होता है, डिसइंटीग्रेशन वर्ड हमेशा फिजिकल वेदरिंग के लिए होता है, ध्यान देना। अगर ऑब्जेक्टिव में डिसइंटीग्रेशन लिखा हुआ है तो आपको समझना है कि वो फिजिकल वेदरिंग की बात पूछ रहा है कि चट्टान के फिजिकल वेदरिंग होने पर कौन सी सॉइल का फॉर्मेशन हुआ है। और जब वर्ड डिकम्पोजिशन यूज कर रहा है वो, तो डिकम्पोजिशन हमेशा रिएक्शंस के लिए होता है। डिकम्पोजिशन वर्ड अगर यूज किया है तो आप समझ जाना कि यहाँ पर केमिकल वेदरिंग की बात कर रहा है। Basic difference between physical and chemical weathering. देखिए, फिजिकल वेदरिंग से जो सॉइल बनती है उसकी वही सेम प्रॉपर्टी होती है जो उसके पेरेंट्स रॉक की होती है, जिससे उसकी उत्पत्ति हुई है। तो सॉइल की सेम प्रॉपर्टी रहेगी, सेम एज पेरेंट रॉक। मतलब कह सकते हैं फिजिकल वेदरिंग में property of soil same as parent rock. Parent मतलब माता पिता जो है जिससे उसकी उत्पत्ति हो रही है। तो property of soil same as parent rock, ये कहां पर होता है? फिजिकल वेदरिंग में। बट केमिकल वेदरिंग में प्रॉपर्टी ऑफ सॉइल चेंज हो जाती है। जो सॉइल बनेगी उसकी प्रॉपर्टी कुछ और होगी और जो रॉक होगी उसकी प्रॉपर्टी कुछ और होगी। ठीक है, property of soil doesn't match with parent rock. ठीक है ना, विथ पेरेंट रॉक, ये लिख लीजिएगा। सिंपल सी बात समझिए, जब फिजिकल वेदरिंग हो रही है तो टेम्परेचर और प्रेशर क्या है, रोल प्ले कर रहे हैं, है ना। देखिए एग्जांपल देता हूं आपको कि जैसे आप मिल्क की बात करें, दूध की बात करें, आप दूध को उबालते हैं तो आप उसे गर्म करते हैं। गर्म करने के बाद क्या होता है कि जब दूध ठंडा हो जाता है तो दूध दूध ही रहता है, मतलब उसकी कोई प्रॉपर्टी में चेंज नहीं होता। लेकिन जैसे ही उस दूध में आप नींबू या नमक डाल देते हैं तो वो दही बन जाता है, है ना। तो आपने देखा जैसे ही उस मिल्क में आपने कुछ केमिकल रिएक्शन किया तो मिल्क क्या कन्वर्ट हो, कर्ड में, दही में चेंज हो गया। तो केमिकल जब भी होगा तो प्रॉपर्टी चेंज हो जाएगी, मतलब मिल्क की प्रॉपर्टी और कर्ड की प्रॉपर्टी सेम नहीं होती because of chemical reaction. लेकिन जैसे ही आप दूध को गर्म कर रहे हैं या उसकी आइसक्रीम बना रहे हैं या उसको जमा दे रहे हैं फ्रिज में, तो तब भी क्या रहेगा, दूध दूध ही रहेगा, सेम प्रॉपर्टी सेम करेगा, शो करेगा। तो आप कह सकते हैं कि फिजिकल वेदरिंग में प्रॉपर्टी सेम होती है और ये ऑब्जेक्टिव में आ चुका है, इसलिए पॉइंट इंपॉर्टेंट है। फिजिकल वेदरिंग में प्रॉपर्टी में पेरेंट्स रॉक की और सॉइल की सेम प्रॉपर्टी, केमिकल में सेम नहीं होती। अब बायोलॉजिकल वेदरिंग की बात करते हैं हम लोग, तो biological weathering generally micro organism, सूक्ष्म जीव जो होते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म आप कह सकते हैं, और यहाँ पर फंगस, ठीक है ना, जो काई होती है, एल्गी होती है, फंगस, एल्गी, ये सारे क्या करते हैं, रॉक पे एक्शन करते हैं और सॉइल का फॉर्मेशन करते हैं। जब आप देखते हैं फफूंद लग जाती है चट्टानों के ऊपर तो धीरे धीरे डिके कर देता है टाइम के साथ, और वो सॉइल, वो रॉक क्या है, डिसइंटीग्रेट डिकम्पोज होके क्या बनती है, सॉइल। इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे ये भी है कि जब बायोलॉजिकल की बात करते हैं हम लोग तो यहाँ भी हम लोग क्या यूज करते हैं, डिकम्पोजिशन वर्ड। क्या यूज करेंगे हम लोग, डिकम्पोजिशन। बायोलॉजिकल वेदरिंग से बनने वाली सॉइल हमेशा कैसी होती है, ऑर्गेनिक। कैसे होती है, ऑर्गेनिक सॉइल। कैसी होती है, ऑर्गेनिक सॉइल। और ये तीन तरह की होती है, जनरली इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव में आ चुका है। पहला है humus, muck and peat. Humus, muck and peat, ये तीन तरह की सॉइल कैसी होती है, ऑर्गेनिक होती है। और ये बायोलॉजिकल वेदरिंग डब्ल्यू से physical chemical weathering, physical weathering, biological weathering से बनने वाली सॉइल हमेशा ऑर्गेनिक होती है। और ये तीन तरह की होती है, ह्यूमस, मक एंड पीट। ठीक है, ये ऑब्जेक्टिव में इंपॉर्टेंट याद रखिएगा इसको। और दूसरी बात यह है कि पीट और मक दोनों को अगर हम लोग जोड़ के बोलें तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन पूछा गया ऑब्जेक्टिव में, that is cumulose soil, CUMULOSE, cumulose soil. What is cumulose soil? Combination of muck and peat, ये ऑब्जेक्टिव में आ चुका है। तो आपको जस्ट जेई और ए एग्जाम्स के लिए क्या करना है, टू the point study करनी है। तो आपने यहाँ पे क्या देखा, आपने देखा कि वेदरिंग से सॉइल का फॉर्मेशन हो रहा है। वेदरिंग तीन तरह की है, फिजिकल, केमिकल एंड बायोलॉजिकल। ठीक है, यहाँ इंपॉर्टेंट पॉइंट फिजिकल वेदरिंग के, यहाँ केमिकल वेदरिंग के, यहाँ बायोलॉजिकल वेदरिंग के। कुछ पॉइंट और लिख देता हूँ यहाँ पर, ऑब्जेक्टिव में आते हैं यहाँ से पॉइंट। देखिए, फिजिकल वेदरिंग और केमिकल वेदरिंग। फिजिकल वेदरिंग से जो सॉइल बनती है जनरली वो क्या होती है, ग्रेवल, सैंड। ठीक है, और यहां पर जो पार्टिकल्स होते हैं वो कैसे होते हैं, एंगुलर, राउंडेड, ठीक है ना, इस तरह के शेप के होते हैं। और यहां पर जो बनती है जनरली क्या होती है, केमिकल वेदरिंग से आपकी यहां बनती है क्ले। क्या बनती है, क्ले। और यहां पर बनता है प्लेट लाइक स्ट्रक्चर। कैसे बनते हैं, प्लेट लाइक स्ट्रक्चर, मतलब कि particle size less than 2 micron generally chemical weathering से फॉर्मेशन होती है। ऑब्जेक्टिव आ चुका है, इस बात ध्यान दीजिएगा। Particle size less than 2 micron किस वेदरिंग से होता है, तो केमिकल वेदरिंग से होता है। और क्ले का साइज हमेशा 2 माइक्रोन से कम होता है। और जब बात करते हैं फिजिकल वेदरिंग से तो ग्रेवल, सैंड और सिल्ट की बात करते हैं हम लोग। किसकी बात करते हैं, सिल्ट। इस बात मतलब कि particle size up to 75 micron तक की बात करें हम लोग तो यहाँ तक आपको सिल्ट में मिलता है। ओके, अब देखिए, रॉक से फॉर्मेशन किसका हो रहा है? सॉइल का हो रहा है। तो डेफिनेटली बात तो क्लियर है कि अगर रॉक चेंज होगी तो सॉइल भी चेंज होगी, है ना। जनरली क्या है कि आप किताबों में देखते हैं तो एक फिक्स पैटर्न बना हुआ है कि alluvial, aeolian, glacier, marine soil, इस तरह का। बट मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर कि एक्चुअल में फॉर्मेशन ऑफ सॉइल हुआ कैसे, ओरिजिन हुआ कैसे। फिक्स पैटर्न मतलब कि फॉलो नहीं करना आपको, आपको समझना है कि सॉइल का फॉर्मेशन रॉक से क्यों हो रहा है। सिर्फ रॉक से नहीं हो रहा है, एक फैक्टर रॉक नहीं है, वहाँ वेदरिंग फैक्टर है। वेदरिंग मतलब वेदर से है। अगर क्लाइमेट चेंज हो रहा है तो सॉइल भी चेंज होगा। It means आप देखते हैं कि यहाँ पर जब बात करें हम लोग इंडिया की, नॉर्थ, वेस्ट, साउथ और ईस्ट, है ना। तो क्या पूरे इंडिया में सिर्फ एक तरह की सॉइल मिलती है? क्वेश्चन मार्क ही है। क्या पूरे इंडिया में सिर्फ एक तरह की सॉइल मिलती है? नहीं, हर जगह अलग अलग सॉइल है। यहाँ पर सॉइल अलग है, डिजर्ट सॉइल, यहाँ ब्लैक सॉइल, यहाँ रेड सॉइल, माउंटेनियस सॉइल, यहाँ मेराइन सॉइल, है ना, लेटराइट सॉइल। तो हर जगह अलग अलग मिल रही है, एलुवियल सॉइल, एओलाइन सॉइल। तो आप देख रहे हैं कि इंडिया में अलग अलग जगह पर अलग अलग तरह की मिट्टी मिलती है। तो फॉर्मेशन, ओरिजिन कैसा हुआ, ओरिजिन कैसे हुआ, हमें यह देखना है। तो मेन चीज़ तो क्लियर कि वेदरिंग से कहीं ना कहीं सॉइल बन रही है, बेसिक डेफिनेशन है। अब मैं बताता हूँ आपको कि सॉइल का फॉर्मेशन कैसे हो रहा है, ठीक है। कुछ कॉन्सेप्ट है यहाँ पर, अगर आप उन कॉन्सेप्ट को समझते हैं तो आपकी बहुत सी सारी चीज़ें क्लियर होंगी यहाँ पर, ठीक है ना। और प्रॉपर नोट्स बनाइएगा, क्योंकि अभी सिर्फ ऑब्जेक्टिव के लिए बता रहा हूँ मैं आपको। जब मेंस की क्लास लूँगा तो प्रॉपर आपको लिखवाऊंगा भी, और जितना सफिशिएंट आप इसको प्रॉपर इसी तरीके से नोट डाउन करिए, जिससे कि आपके पूरे कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके, है ना। देखिए, मेरा पढ़ाने का तरीका यह है कि हर एक छोटी सी चीज़ को प्रॉपरली तरीके से डिस्क्राइब करना, है ना। अब देखिए, concept number one, concept number one, origin of soil due to volcanic eruption. Volcanic eruption, जब ज्वालामुखी का विस्फोट हो रहा है, ज्वालामुखी जब फूट रहा है, तो उसकी वजह से कैसे आपकी सॉइल का फॉर्मेशन होगा, कौन कौन सी सॉइल बनेगी, ये बनी है पहले से। जैसे कि हम जानते हैं इंडिया में ये नॉर्थ, वेस्ट, साउथ, ईस्ट, जो हमारा दक्षिण का पठार है, मतलब कि डेक्कन प्लेट्यू। ये क्या आपका डेक्कन प्लेट्यू। डेक्कन प्लेट्यू कैसे बना हुआ है? ज्वालामुखी से बना हुआ है। तो आखिरकार यहाँ पर सॉइल का फॉर्मेशन कैसे हुआ है, किस तरह की सॉइल मिलती है यहाँ पर, तो ज्वालामुखी के एरप्शन से कैसे सॉइल मिल रही है? थोड़ा सा देखिए रॉक के बारे में बताऊं आपको। रॉक जनरली तीन तरह की होती है, igneous, sedimentary and metamorphic. Metamorphic अग्नि चट्टान, अवसादी और कायांतरित, ठीक है ना, अग्नि, अवसादी, कायांतरित, इग्नियस, सेडिमेंट्री और मेटामॉर्फिक रॉक। अगर रॉक चेंज होगी तो सॉइल भी चेंज होगी ना फिर तो। ये तो ना कि जो ही वही सेम सॉइल इग्नियस से बन जाए, वही सेम सॉइल सेडिमेंट्री से बन जाए, वही सेम सॉइल मेटामॉर्फिक से बन जाए, ऐसा पॉसिबल नहीं है। जहां आपकी रॉक चेंज हो गई वहीं पे क्या होगा, आपका सॉइल भी चेंज होगी। तो मैं यहाँ बात किसकी कर रहा हूँ, वॉल्केनिक एरप्शन की। वॉल्केनिक एरप्शन की वजह से सॉइल का फॉर्मेशन कैसे होता है, ठीक है, इसको देखते हैं। ओके, तो जब भी किसी जगह पर ज्वालामुखी आता है तो वहां पर कुछ फैक्टर हैं वो इंपॉर्टेंट है। देखिए फॉर एग्जाम्पल एक पहाड़ है, ठीक है, और इस जगह पर ज्वालामुखी आ रहा है। जब ज्वालामुखी आएगा तो चार प्रोसेस होती है। फर्स्ट एक्सप्लोजन, क्या होता है? विस्फोट। पहले तो विस्फोट होगा। विस्फोट होने के बाद क्या होगा कि जो यहाँ की सॉइल है, ये जो मिट्टी है, ये कहीं दूर जाके, कहीं पे दूर जाके क्या होगी, डिपॉजिट होगी ये सॉइल। इसके बाद सेकंड नंबर में क्या होगा, यहाँ पर वॉल्केनिक एश, ज्वालामुखी की राख निकलेगी, ठीक है, और साथ में क्या निकलेगा यहाँ पर, गैसेस लाइक सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रस ऑक्साइड कंपाउंड निकलेंगे यहाँ पर। सेकंड स्टेप वॉल्केनिक एश और गैस, ये दोनों चीज निकलती हैं। पहले विस्फोट होगा, विस्फोट के बाद राख निकलेगी, और राख के बाद थर्ड स्टेप में क्या होगा कि यहां से जो लावा है और यहां से जो मैग्मा है वो बाहर आएगा। तो कुछ लावा सरफेस पे आके रन ऑफ करेगा, फ्लो करने लगेगा, और सरफेस पे आने के बाद ये यहां समय के साथ ठंडा होके जम जाएगा। देखिए जब लावा सरफेस पे आएगा तो कैसा होगा, हॉट, गर्म होगा, और टाइम के साथ क्या होगा, कूल होगा। तो यहां पर किसकी बात हो रही है, टेम्परेचर की बात हो रही है, हीट की बात हो रही है, ठीक है। गर्म है, ठंडा हो रहा है, क्योंकि ये डायरेक्टली किसके टच में है, एटमॉस्फेयर के टच में है, और एटमॉस्फेयर के टच में है डायरेक्टली, तो समय के साथ ठंडा होगा और किसका होगा, फॉर्मेशन ऑफ रॉक, चट्टान बनाएगा, बनेगा। कुछ लावा जो है उस सतह के अंदर, सरफेस के अंदर ही रह जाएगा और समय के साथ ठंडा होगा। अगेन यहां पर क्या होगा, फॉर्मेशन ऑफ रॉक होगा।
ओके, फॉर्मेशन ऑफ रॉक होगा। ये जो चट्टान है और ये जो रॉक है, इन दोनों में डिफरेंस है। इसे बोलते हैं हम लोग बेसाल्टिक रॉक। क्या बोलते हैं इसको हम लोग? Basaltic rock. और ये जो रॉक है इसे बोलते हैं हम लोग ग्रेनाइट रॉक। क्या बोलते हैं इसको? ग्रेनाइट। तो ग्रेनाइट और बेसाल्टिक रॉक का फॉर्मेशन हो गया। और हम अच्छी तरह से जानते हैं कि जो हमारा इग्नियस रॉक है, इग्नियस रॉक के दो एग्जाम्पल होते हैं, that is basaltic और ग्रेनाइट। ये कोई पार्ट ऑफ जीके नहीं है, ये जब सॉइल पढ़ रहे हो आप, ओरिजिन की बात कर रहे हो, तो बेसिक कॉन्सेप्ट तो क्लियर होने चाहिए। बेसाल्टिक रॉक और ग्रेनाइट रॉक का फॉर्मेशन हुआ। यहाँ भी क्या है, स्टार्टिंग में गर्म होगा, हॉट रहेगा, और समय के साथ क्या होगा, ये कूल होगा। यहाँ भी क्या है, टेम्परेचर रोल प्ले कर रहा है। जब टेम्परेचर रोल प्ले कर रहा होता है तो डेफिनेटली बात क्लियर है, क्या होगी, फिजिकल वेदरिंग होगी कि नहीं होगी? क्योंकि फिजिकल वेदरिंग में क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं हम लोग? टेम्परेचर और प्रेशर की बात। तो फिजिकल वेदरिंग होगी। जब बेसाल्टिक रॉक का फिजिकल वेदरिंग होगी तो क्या बनेगी, सॉइल कौन सी बनेगी? Black soil. कौन सी बनेगी? Black soil. ये पहली सॉइल है आपकी जो बनी है formation, black soil. Black soil कैसे बनती है? बेसाल्टिक रॉक से। ऑब्जेक्टिव क्लियर, क्यों बनती है? फिजिकल वेदरिंग से, ठीक है। सिमिलरली ग्रेनाइट रॉक का जो फिजिकल वेदरिंग होगा तो क्या बनेगी आपके यहाँ पे? रेड सॉइल। क्या बनेगी? Red soil. Red soil due to physical weathering of granite rock. ये ऑब्जेक्टिव बहुत इंपॉर्टेंट है। जब ये ऑब्जेक्टिव आया था कि रेड सॉइल का फॉर्मेशन कैसे होता है, कैसे होता है, तो फिजिकल वेदरिंग से होता है। क्योंकि लेटराइट सॉइल से बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। किताबों में मिलता है ना, बुक्स में देखेंगे आप कि लेटराइट सॉइल कैसे होती है, रेड इन कलर। वो लाल कलर की होती है, लाल मिट्टी नहीं होती है, red in colour because of excess iron, वहां पे लोहा ज्यादा होता है। तो आप कह सकते हैं कि रेड सॉइल कैसे बनती है, physical weathering of granite rock. और लेटराइट कैसे बनती है, आपकी केमिकल वेदरिंग से। किससे बनती है? केमिकल वेदरिंग से। तो आपको ऑब्जेक्टिव क्लियर रखना है कि रेड सॉइल का फॉर्मेशन ग्रेनाइट से और ड्यू टू फिजिकल वेदरिंग। दो मिट्टी हो गई आपकी। ये किससे मिट्टी बन रही है आपकी? वॉल्केनिक एरप्शन से। तो आप देखते हैं इंडिया में जितना भी आपका डेक्कन प्लेट्यू है, दक्खन का पठार जो है आपका, वो किसका बना हुआ है? यहाँ पर जितना प्लेट्यू ये किसका बना हुआ है? ब्लैक सॉइल का, ठीक है। और जो छोटा नागपुर का पठार है, छोटा नागपुर प्लेट्यू, वो किसका बना हुआ है? रेड सॉइल का। और दोनों ही कैसे बने हुए हैं? ज्वालामुखी से बने हुए हैं। किससे बने हुए हैं? ज्वालामुखी से। और तभी यहाँ की मिट्टी भी कैसी है? रेड और ब्लैक। ये फिजिकल वेदरिंग और ये भी कैसा है? Physical weathering. अब सबसे बड़ा कंफ्यूजन ये है कि बहुत सी किताबें जो मार्केट में हैं आप देखेंगे उनमें लिखा हुआ है कि ब्लैक सॉइल केमिकल वेदरिंग से बनती है। आप देखेंगे बहुत जगह black soil is form due to chemical weathering of basaltic rock. ऐसा नहीं है। इसका रीजन क्या है <clears throat> मैं बताता हूं आपको कि केमिकल वेदरिंग कई जगह क्यों लिखा हुआ है। ये जो सेकंड नंबर में आप देख रहे हैं कि जो ये वॉल्केनिक एश, जो राख है, वॉल्केनिक एश, इस वॉल्केनिक एश के साथ जब एसिड रेन समझते ना, अम्लीय वर्षा, एसिड रेन कब होती है? जब पीएच लेस देन 5 होता है। कितना होता है? 5। अगर किसी भी बारिश का पीएच, किसी भी रेनफॉल का पीएच लेस देन 5, ये ऑब्जेक्टिव में आ चुका है, लेस देन 5 होगा तभी उसको बोलेंगे एसिड रेन। जब ये एसिड रेन का रिएक्शन होता है किसके साथ? वॉल्केनिक एश के साथ। ये एसिड रेन क्यों बनी? क्योंकि आपने देखा यहाँ पर कि सल्फर और नाइट्रस के जो कंपाउंड हैं ये जब एटमॉस्फेयर में जाएंगे, और एटमॉस्फेयर में क्या है यहाँ पर? क्लाउड मतलब बादल, that is H2O। और जब इनका रिएक्शन होगा, आप देख सकते हो नोट पे यहाँ पर कि जब सल्फर के कंपाउंड हाइड्रोजन से रिएक्शन करेंगे क्या बनाएंगे? Sulphuric acid. जब ये नाइट्रिक्स के कंपाउंड रिएक्शन करेंगे H2O के साथ क्या बनाएंगे? HNO3 nitric acid. तो इनका पीएच क्या होता है? इनका पीएच लेस देन 2 के आसपास होता है। तो जब ये क्या है, और जब ये नीचे प्रेसिपिटेशन होगा, रेनफॉल होगा, तो क्या लाएगी? Acid rain. जब ये एसिड रेन का रिएक्शन होगा वॉल्केनिक एश के साथ, ज्वालामुखी की राख के साथ, तो यहां बनेगी सॉइल, उसका नाम है बेंटोनाइट। क्या होगा? Bentonite soil. ये ऑब्जेक्टिव बहुत इंपॉर्टेंट है। बेंटोनाइट सॉइल का फॉर्मेशन कैसे होता है? बेंटोनाइट सॉइल का formation due to volcanic ash because of acid rain, ठीक है। और <clears throat> bentonite soil जो होगी, अब रिएक्शन यहां पे कौन सी वेदरिंग हो रही है बताइए, कौन सी हो रही है? एसिड अगर है तो जाहिर सी बात है कौन सी वेदरिंग हो रही है, यहां पर हो रही है chemical weathering, CW chemical weathering हुई। ये जो वॉल्केनिक एश से बेंटोनाइट सॉइल बनी, इसका फॉर्मेशन भी उसी जगह हो रहा है जहां पर ब्लैक सॉइल हो रही है, क्योंकि देखिए black soil and bentonite soil both are residual soil, both are residual soil. देखिए रेसिडुअल सॉइल क्या होता है? वो सॉइल जो अपने पेरेंट्स रॉक के पास ही रह जाती है, वो सॉइल जिनका फॉर्मेशन होने के बाद भी अपने माता पिता के पास ही रुकी रहती हैं, मतलब कोई उनको बहा के नहीं ले जा रहा है, ना कोई उनको उड़ा के ले जा रहा है, तो वो सॉइल कैसे होती है? रेसिडुअल। तो बेंटोनाइट और black soil both are residual, ये ऑब्जेक्टिव यहां से आ चुका है। तो आपने देखा कि जब दोनों जगह एक ही जगह फॉर्मेशन हो रहा है और एक ही जगह ये दोनों हैं, तो composition of bentonite soil more than 80% किसमें होता है? ब्लैक सॉइल में। जो ब्लैक सॉइल होती है एक्चुअल में ब्लैक नहीं होती है, वो ग्रे इन कलर होती है। कैसे होती है? Grey in colour. लेकिन जो बेंटोनाइट है ये कैसे होती है? Highly black. कैसे होती है? हाईली ब्लैक, ठीक है, ये हाईली ब्लैक होती है। और मोर देन 80% बेंटोनाइट किसमें मिली होती है? ब्लैक सॉइल में, ब्लैक सॉइल में मिली होती है। तो पूरा जो प्रॉपर्टी है वो किसकी होती सो होती है? वो सेम सो होती है एज ए बेंटोनाइट, ठीक है। तो क्या होता है कि ब्लैक सॉइल हमें बेंटोनाइट की प्रॉपर्टी शो कर रहा होता है और हम बोलते हैं कि ये केमिकल वेदरिंग से बनी हुई है। इसलिए जहां जहां लिखा हुआ है कि ब्लैक सॉइल केमिकल वेदरिंग से होती है तो भी सही है, बट उसका प्रॉपर एक्सप्लेनेशन नहीं मिलेगा आपको कि क्यों। एक्चुअल में रियल में ब्लैक सॉइल बनती है केमिकल फिजिकल वेदरिंग से और बेंटोनाइट मिलती है केमिकल वेदरिंग से, लेकिन मोर देन 80% बेंटोनाइट ही हर जगह छाई हुई है। तो उससे क्या होता है कि ब्लैक सॉइल भी सेम प्रॉपर्टी शो करता है जो बेंटोनाइट करता है। जैसे कि property number 1 black in colour, property number 2 swelling and shrinkage property, swelling and shrinkage property. तो स्वेलिंग और श्रिंकेज प्रॉपर्टी की बात करें हम लोग, ये ऑब्जेक्टिव में आ चुका है previous year, swelling and shrinkage property. Swelling and shrinkage property किसकी होती है? ब्लैक सॉइल की होती है, आपने पढ़ा होगा, इससे पहले भी एग्जाम में आ चुका है। लेकिन because of bentonite होती किसकी वजह से? बेंटोनाइट की, क्योंकि बेंटोनाइट उसे मिली हुई है और उसकी वजह से ब्लैक सॉइल भी वही प्रॉपर्टी शो करता है जो बेंटोनाइट की होती है, सिवाय एक चीज के कि बेंटोनाइट केमिकल वेदरिंग से होती है और ब्लैक सॉइल फिजिकल वेदरिंग से होती है, ठीक है। तो आपने तीन तरह की देखी यहाँ पर। थर्ड नंबर पे क्या आ गया? Bentonite. First black soil, red soil, bentonite, तीन तरह की सॉइल हो गई ड्यू टू वॉल्केनिक एरप्शन। और ये तीनों एक ही जगह मिलेंगी, मतलब कि आप देखेंगे कि जो ये आंध्र प्रदेश है, तेलंगाना है, ये किसका पार्ट है? बेंटोनाइट का। मैक्सिमम किसका? ये बेंटोनाइट का, ठीक है। अब देखिए इसमें एक तरह की सॉइल और बनेगी। ये जो एक्सप्लोजन हुआ, ये जो विस्फोट हुआ, विस्फोट होने के बाद ये जो मिट्टी यहाँ पे आई थी, इस मिट्टी का क्या होगा? इसके ऊपर से जब भी हॉट लावा, गर्म मैग्मा या लावा जो है बहेगा इसके ऊपर से, तो अगेन क्या होगा? प्रॉपर्टी चेंज होगी इसकी। मिट्टी है नॉर्मल, लेकिन जब लावा बहेगा इसके ऊपर से इसकी प्रॉपर्टी चेंज होगी। तो हॉट है तो क्या आएगा? फिजिकल वेदरिंग आएगा। और फिजिकल वेदरिंग के बाद बनेगी यहाँ पर टफ सॉइल। क्या बनेगी यहाँ पर? Tough soil.
क्या बनेगी? Tough soil. Tough soil का जो प्रॉपर्टी होती है सेम एज ब्रिक, जिस तरह की ईंटें होती है ना हार्ड टफ, उसी तरह की मिट्टी भी होती है। और मैं बताऊं नॉलेज के लिए आपकी कि जो इटली है, यूरोपियन कंट्रीज जो हैं, यूरोपियन कंट्रीज में क्या है कि जितने भी किले बनते थे पहले के, फोर्ट, किले, दुर्ग, दुर्ग बोल सकते हैं उनको, है ना, <clears throat> garrison जो होता है दुर्ग, तो जितने भी दुर्ग बनते थे वो सब टफ सॉइल की यूज करते हैं। तो आप कह सकते हैं, यहाँ पर लिख सकते हैं थोड़ा सा कि tough soil used in European country, क्योंकि वहीं पे जल्दी मिलती भी है, हमारे यहाँ कम मिलता है, बट ये tough soil used in European country. और टफ सॉइल क्या है, ये भी किससे बन रही है? वॉल्केनिक एक्सप्लोजन से, की जो सॉइल है उससे, वॉल्केनिक एस से बनती है बेंटोनाइट, और वॉल्केनिक एक्सप्लोजन या एक्सप्लोसिव सॉइल जो होती है वो होती है टफ के लिए। तो ये ऑब्जेक्टिव यहाँ से क्लियर है। तो आपने देखा कि origin of soil due to volcanic eruption कितनी है? 4। तो 4 तरह की क्लियर। यह है कॉन्सेप्ट जिसे आपको समझना होगा, ठीक है। और यहाँ पर वो सारी चीज़ें मैं मेंशन कर रहा हूँ कि ओरिजिन ऑफ सॉइल की जब बात है तो रियल में कि ओरिजिन कैसे हो रहा है। अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है तो जेई के एग्जाम और एई एग्जाम क्लियर होंगे, ठीक है। आपको जेई का बोल के जेई एग्जाम के लिए जब तैयारी करते हैं तो मैंने स्टार्टिंग में बोला कि बहुत बेसिक से बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए, ठीक है ना। अब हम लोग देखेंगे कॉन्सेप्ट नंबर 2। एक तो चट्टान जो बताया मैंने, चट्टान की वजह से हो रहा है, तो इग्नियस, अभी इग्नियस की बता रहा हूँ सबको। Then after further जो क्लासेस होंगी उसमें सेडिमेंट्री और मेटामॉर्फिक भी मैं डिफाइन करूंगा, है ना। अभी आप देखिए कि origin of soil concept number 2, concept number 2 देखिए कि सॉइल की उत्पत्ति रेनफॉल की वजह से कैसे हो रही है। मैंने कहा ना सिर्फ चट्टान एक फैक्टर नहीं है, एक रॉक एक फैक्टर नहीं है जिससे सॉइल का फॉर्मेशन होता है, क्लाइमेट फैक्टर है, वेदरिंग फैक्टर है। तो वेदरिंग फिजिकल भी है, केमिकल भी है एंड बायोलॉजिकल भी है। तो जब मैं कॉन्सेप्ट नंबर 2 की बात करूंगा आपको, तो मैं आपको प्रॉपरली बताऊंगा कि अब कौन सा फैक्टर है और उससे किस तरह की सॉइल का फॉर्मेशन होने वाला है, ठीक है। और मैंने जिस तरह डायग्राम बनाया है, जिस तरह इसको मैंने लिखा है, आप भी प्रॉपर इसी तरह से इसको नोट डाउन करिए, क्योंकि आपके लिए अभी समझना इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। और शॉर्ट नोट्स, ठीक है। अब हम देखते हैं कॉन्सेप्ट नंबर 2। कॉन्सेप्ट नंबर 2, अब यहां पर क्या है, origin of soil due to रेनफॉल। अब बारिश की वजह से सॉइल में चेंज कैसे आता है, उत्पत्ति कैसे होती है। देखिए मिट्टी तो जब अर्थ का फॉर्मेशन हुआ, आग का गोला थी, ठंडा हो गया, पानी बरसा तो सॉइल चेंज हुई। रेनफॉल, जैसे कि <clears throat> India है, हर जगह अलग अलग सॉइल मिलती है, लेकिन हर देश में ऐसा नहीं है। कई देशों में पूरी देश की मिट्टी एक ही है, कई जगह अलग अलग है। तो कहीं ना क्लाइमेट फैक्टर एक आता है, जैसे रेनफॉल। तो मैं बताऊं थोड़ा सा आपको, ये है इक्वेटर, भूमध्य रेखा, और ये क्या आपका 23 डिग्री एंड हाफ नॉर्थ। इसे क्या बोलते हैं हम लोग? Tropic of Cancer, that is कर्क रेखा, है ना। और हमारे इंडिया से ये 23 डिग्री एंड हाफ नॉर्थ निकलती है। आपको मालूम है कि इंडिया से ये इंडिया के 8 राज्यों से, स्टेट से पास करती है। तो जाहिर सी बात है, जहां से भी ये 23 डिग्री एंड हाफ नॉर्थ निकलेगी, वो जोन क्या कहलाएगा? Tropical zone. क्या कहलाएगा वो? Tropical zone. मैं इसलिए बता रहा हूं ताकि रेनफॉल से सॉइल का फॉर्मेशन कैसे हुआ, तो आपके लिए बेसिक कॉन्सेप्ट जरूरी है। ट्रॉपिकल जोन, और जहां भी ट्रॉपिकल जोन होगा वहां दो बात इंपॉर्टेंट है, खासियत है। एक तो रेनफॉल कैसी होगी? इर्रेगुलर और अनसर्टेन, मतलब कि अनिश्चित और अनियमित, मतलब कि कब होगी पता नहीं, कितनी होगी यही पता नहीं। इंडिया में खासकर क्या होता है कि या तो फ्लड, बाढ़ आती है, या फिर सूखा घोषित, दोनों इंडिया में होते हैं। ऐसा नहीं है कि <clears throat> इंडिया जो है कि सिर्फ फ्लड से फ्लड ही फ्लड आ रहा है या फिर सूखा सूखा घोषित हो रहा है। कहीं बारिश इतनी ज़्यादा हो जाएगी कि बाढ़ आएगा, कभी इतनी कम हो जाएगी कि वो सूखा पड़ जाएगा। तो जब भी फ्लड की कंडीशन होती है तो डेफिनेटली रेनफॉल जो है मोर देन 200 सेंटीमीटर कंडीशन होती है, ठीक है। और जब भी ड्रॉट की कंडीशन होगी तो रेनफॉल लेस देन 25 सेंटीमीटर होगी। डियर सेंटीमीटर क्यों? क्योंकि रेनफॉल को हमेशा डेप्थ में करते हैं मेजरमेंट। किसमें करते हैं? डेप्थ में। That's why we use height या डिस्टेंस का जो यूनिट होता है सेंटीमीटर, मीटर। तो सेंटीमीटर में क्यों कर रहे हैं? क्योंकि रेनफॉल को डेप्थ में करते हैं मेजरमेंट। तो फ्लड जहाँ पे आएगी वहाँ रेनफॉल ज़्यादा, जहाँ सूखा होगा वहाँ पर रेनफॉल कम। तो इंडिया में भी ऐसे जोन है, जैसे आप जानते हैं कि इंडिया का जो माउंसेन राम और चेरापूंजी है, ये वर्ल्ड का हाईएस्ट रेनफॉल वाला स्थान है, मतलब सबसे सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान किसे कहते हैं? माउंसेन चेरापूंजी, ये इंडिया में तो है। और अगर थार रेगिस्तान की बात करें तो क्या सूखाग्रस्त है वो, वहाँ पानी नहीं बरसता। तो जहाँ पानी ज़्यादा बरस रहा है और जहाँ कम बरस रहा है, सॉइल दोनों ही अलग तरह की होंगी। तो कैसे होंगे देखिए, जहाँ पर फर्स्ट कंडीशन है जो वो है रेनफॉल More than 200 centimetre, rainfall more than 200 centimetre. देखिए ये स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ है। फॉर एग्जांपल टॉप लेयर कैसी है हमारी? ओ लेयर। ओ ये मतलब organic layer. Top layer of the earth crust कैसी है? ऑर्गेनिक है, इसलिए मैंने ये बोला ओ लेयर। ऑर्गेनिक मतलब ये है कि यहां पर सब कुछ विद्यमान है, सब कुछ प्रेजेंट है। यहां पर आप प्लांट्स, ठीक है, डेड एनिमल्स, ठीक है, और जितने ही मेटल्स हैं यहाँ पर, हाइड्रोजन, ठीक है, sodium plus, calcium 2 plus, metals non metals दोनों यहाँ मिलेंगे, magnesium, aluminium, ferrous, nickel, oxygen, silica etcetera. जितना भी metals and non metals present है वो सब कहाँ है? टॉप लेयर में ही है, ठीक है। अगर आपको एल्यूमिनियम खोजना है, अगर आपको निकालना है माइनिंग करके, तो आप अर्थ के कोर पे नहीं जाते हो, आप टॉप क्रस्ट से ही निकालते हो। टॉप क्रस्ट जो है वो कैसी है आपकी? Metals, non metals plus organic और इनऑर्गेनिक दोनों से मिलकर बनी हुई है। अब यहाँ रेनफॉल ज़्यादा हो रही है तो क्या हो रहा है कि यहाँ पर बादल ज़्यादा होंगे और यहाँ पर प्रिसिपिटेशन रेनफॉल ज़्यादा हो रही होगी। जब रेनफॉल ज़्यादा होगी तो इन्फिल्ट्रेशन भी क्या होगा? इन्फिल्ट्रेशन भी ज़्यादा होगा। और जब इन्फिल्ट्रेशन ज़्यादा होगा तो जितना भी नमक है यहाँ का, नमक जिसमें आप नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, पोटेशियम भी कह सकते हैं, सोडियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, जितना भी नमक है ये सब इसमें पानी में घुल जाएगा, क्योंकि नमक जो है पानी में घुलनशील है। Salts are dissolvable in water. तो जितना भी नमक है पानी में घुल जाएगा। तो क्या होगा, यहाँ पर H2O plus salt क्या बनेगा? एक घोल, जिसे बोलेंगे हम लोग सॉल्वेंट, एक बनेगा घोल। और ये घोल क्या करेगा, बहुत नीचे चला जाएगा, ठीक है, ड्यू टू इन्फिल्ट्रेशन, सीपेज और परकुलेट करते हुए ये जो घोल है नमक पानी का मिला हुआ, ये बहुत नीचे ग्राउंड वाटर टेबल तक पहुंच जाता है। तो टॉप लेयर पे क्या बचेगा? सिर्फ टॉप लेयर पे बचेगा सिर्फ मेटल्स। क्या बचेंगे यहाँ पर? मेटल्स। और इस सॉइल में अगर सिर्फ मेटल्स ही हैं तो पीएच क्या होगा? पीएच ऑफ सॉइल क्या होगा? Less than 7। It means nature of soil कैसा होगा? Soil is in acidic in nature, acidic nature, अम्लीय होगी कि नहीं होगी? जब मेटल्स बचे हैं सिर्फ यहाँ पर, ज़्यादा पानी बरसा, ज़्यादा पानी बरसने से सारा नमक पानी में घुल गया, चला गया नीचे, टॉप पे क्या बचा? मेटल्स। और पीएच क्या? लेस देन 7, तो नेचर कैसा होगा? अम्लीय होगा। और ये जो लाखों सालों की प्रक्रिया है, ये एक दिन की प्रक्रिया नहीं होती है। जो क्लाइमेट है, क्लाइमेट एक दिन या दो दिन का नहीं होता, ये परमानेंटली या बहुत सालों से किसी भी देश में जो सिचुएशन है ये कई लाखों सालों से प्रोसेस चल रही है। तो यहाँ पर जो सॉइल का फॉर्मेशन होगा, ये जो सॉइल होगी टॉप लेयर पे, वो कैसी होगी? एसिडिक नेचर की।
और इसी सॉइल को बोलते हैं हम लोग, इसी का नाम है आपका लेटेराइट सॉइल। क्या है? Laterite soil. तो आपने देखा कि लेटेराइट सॉइल का फॉर्मेशन कहाँ होता है? जहां पानी ज्यादा बरसता है या जहां पर बाढ़ ज्यादा आती है वहां पर होता है। क्यों होता है? क्योंकि नमक पानी में घुल के जमीन के बहुत नीचे चला जाता है। और ये जो प्रोसेस है पानी का नमक में घुलना, यही प्रोसेस कहलाती है लीचिंग प्रोसेस। लीचिंग प्रोसेस क्या होती है? आप कह सकते हैं कि लेटराइट का फॉर्मेशन होता है due to leaching process. Laterite soil is form due to leaching process. Leaching process से लेटराइट सॉइल का फॉर्मेशन होता है। ये ऑब्जेक्टिव आपके एग्जाम में कई बार रिपीट हुआ है, ये मिलेगा भी लिखा हुआ आपको कि लेटराइट सॉइल लीचिंग प्रोसेस होती है। But what is leaching process? तो सिंपल तरीका ये है कि जहां ज्यादा पानी या रेनफॉल या बाढ़ आती है वहां पर नमक पानी में घुल के जमीन के नीचे चला जाता है। ठीक है, एक पॉइंट और देखिएगा कि जहां पर भी लीचिंग प्रोसेस हो रही है, जहां पर भी लीचिंग प्रोसेस हो रही है वहां पर नाइट्रोजन, पोटेशियम और फास्फोरस NPK इसकी बहुत कमी होती है, क्योंकि चला गया बहुत नीचे, तो सॉइल में नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम नहीं होगा। That's why fertilisers, जो खाद होते हैं ना, फर्टिलाइजर्स का यूज क्या होता है? मैक्सिमम होता है। Like plains of Ganga, Ganga का मैदान जितना भी बना हुआ है, मेघालय या फिर वेस्टर्न घाट, जहां पर पानी ज़्यादा बरसता है वहां पर खाद ज़्यादा चाहिए होता है किसानों को, because of deficiency of NPK, ये नमक चला गया नीचे। ठीक है, तो आपने यहाँ ध्यान दिया लेटराइट सॉइल जो कि आपकी फिफ्थ नंबर की है, चार पहले हो गई, एक यहाँ पर हो गई। इसी का कंपैरिजन करेंगे हम लोग किसके साथ? इसी का कंपैरिजन करेंगे जहां पर रेनफॉल कम हो रहा है, मतलब rainfall less than 25 centimetre. Same diagram, top layer and top layer कैसी है आपकी? ओ लेयर ऑर्गेनिक है, सब कुछ विद्यमान है यहाँ पर, everything is present in O layer. जब रेनफॉल कम हो रही है, जब ज्यादा हो रही तो बादल थे यहाँ पर, जब कम हो रही है तो क्या होगा? सूरज होगा, सन, जो कि कोई मतलब नहीं है अपनी जिंदगी से, तो हंसेगा ही, उसे कोई फर्क नहीं होता अर्थ में क्या चल रहा है। तो सन यहाँ पर हीट करेगा इसको, क्या करेगा यहाँ पर? हीट, गर्मी ज्यादा होगी। जब हीट करेगा तो क्या होगा? देखिए रेनफॉल 25 सेंटीमीटर से कम हो रही है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि होती ही नहीं है, थोड़ी बहुत हो रही है। It means यहां पर जो मॉइस्चर है यहाँ पर जो मॉइस्चर है वो तो प्रेजेंट होगा क्योंकि रेनफॉल कुछ ना कुछ हो रही है, और जब ये हीट करेगा तो कैपिलरी एक्शन होगा। क्या होगा यहाँ पर? कैपिलरी एक्शन, कैपिलरी एक्शन होगा। और ये कैपिलरी एक्शन से क्या होगा कि वाटर अगेन टॉप लेयर पे आएगा और अगेन यहाँ पर H2O plus salt दोनों का बनेगा घोल, और वो क्या है, सॉल्वेंट कहाँ पे आएगा? ऊपर, ठीक है। अगेन क्या होगा, हीट के बाद यहां से पानी क्या करेगा, इसका एवापोरेट करेगा। क्या करेगा? एवापोरेशन प्रोसेस होगी, वापसीकरण। सिर्फ क्या बचेगा यहां पर टॉप पे? नमक और पानी। पानी उड़ गया, पानी ने साथ छोड़ दिया इसका, सिर्फ बचेगा सॉल्ट। और जब सॉइल में सॉल्ट ही सॉल्ट है तो आप क्या होगा, पीएच क्या होगा इसका, पीएच मोर देन 7 होगा। नेचर क्या होगा, बेसिक क्षारीय नेचर होगा इसका। और ये लाखों सालों की प्रक्रिया के बाद यहाँ जो सॉइल बनेगी उस सॉइल को बोलते हैं आप डिजर्ट सॉइल। क्या बोलते हैं? डिजर्ट सॉइल, रेगिस्तानी मिट्टी बोलते हैं इसको हम लोग, डिजर्ट सॉइल। डिजर्ट सॉइल का जो फॉर्मेशन होता है ड्यू टू कैपिलरी एक्शन, ध्यान देना, लेटराइट का formation due to leaching process. Desert soil कैसी होती है? बेसिक इन नेचर, और लेटराइट सॉइल कैसी होती है? एसिडिक इन नेचर, ठीक है। ये कॉमन सी बात है। तो आपने देखा फिफ्थ, ये है 6 नंबर की, ठीक है, डिजर्ट सॉइल। कई जगह किताबों में मिलेगा कि desert soil is a type of aeolian. Aeolian मतलब विंड से बनने वाली। भाई वो विंड से नहीं बनती है, विंड उसको एक जगह से दूसरी जगह उड़ा के ले जाता है, वो ट्रांसपोर्टिंग एजेंट होता है विंड, ना कि फॉर्मेशन। फॉर्मेशन कैपिलरी एक्शन से होता है। और जब डिजर्ट सॉइल को, फॉर एग्जाम्पल ये क्या है आपकी डिजर्ट सॉइल, डिजर्ट सॉइल, और इस डिजर्ट सॉइल को एक जगह से दूसरी जगह जब विंड इसको ले जाएगी तो बोलेंगे हम लोग एओलाइन। क्या बोलेंगे? Aeolian soil. ये मैं बताऊंगा आपको आगे, तो यहाँ कंफ्यूज नहीं होना कि एओलाइन सॉइल होती है डिजर्ट सॉइल। डिजर्ट सॉइल का formation due to capillary action ही होता है, ठीक है। और एओलाइन एक ट्रांसपोर्टिंग एजेंट के बेस पे नाम दिया गया है जो कि विंड होता है। एक सवाल यहाँ से ये भी है, उठता है, पार्ट ऑफ जीके है, कि इंडिया में सबसे बड़ी खारे पानी की झील, खारे पानी की झील समझ रहे हो, मतलब चिल्का नाम आता है पहली बात तुरंत पे, बट यहाँ बात कर रहा हूं मैं कैसी झील होनी चाहिए वो, लैंड लॉक्ड। लैंड लॉक्ड का मतलब होता है स्थलबद्ध, चारों तरफ से जमीन से घिरी हो, और ऐसे खारे पानी की झील कौन सी इंडिया में सबसे बड़ी, नाम आता है यहाँ पर Sambhar, that is Sambhar, जो कि कहां पर है? राजस्थान। तो आपने कभी सोचा as a point of engineer और एज अ सिविल इंजीनियर और soil mechanics पढ़ रहे हैं आप कि सांभर झील का फॉर्मेशन राजस्थान में क्यों हुआ? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, ये इतने सारे स्टेट हमारे, वहां पर खारे पानी की झील क्यों नहीं बनी? तो आपने देखा कैपिलरी एक्शन से यहां सिर्फ क्या बच रहा है? सॉल्ट। क्या बच रहा है टॉप लेयर पे? सॉल्ट बच रहा है। कभी कहीं कोई डिप्रेशन या कोई गड्ढा मिल गया उसको और रेनफॉल कभी ज़्यादा हो गई तो सारा का सारा नमक कहाँ पे आएगा? लेक में आएगा, झील में आएगा और डिपॉजिट हो जाएगा। तो पानी की ये पानी कैसा हो जाएगा? खारा हो जाएगा। इसलिए यहाँ पर सॉल्ट लेक का फॉर्मेशन हुआ है। किस लिए हुआ है? सॉल्ट लेक का, क्योंकि टॉप लेयर सिर्फ और सिर्फ नमक बचा हुआ था वहां पर। ठीक है, तो ये आपका है कॉन्सेप्ट नंबर 2। आपने देखा यहाँ पर दो soil, that is desert soil और आपने देखा एक लेटराइट सॉइल, और ये दो सॉइल बनती है because of rainfall. ठीक है, अब मैं थोड़ा सा इंडिया के मैं बनाऊँ हल्का सा जल्दी से आपको फील कराने के लिए कि भाई मालूम होना चाहिए कि रेनफॉल ज़्यादा कहाँ होती है। तो ये जो जोन है रेनफॉल 25 सेंटीमीटर से कम, यहाँ सॉइल कौन सी है? थार रेगिस्तान, डिजर्ट सॉइल। और ये जो है मेघालय, असम, मेघालय, ये rainfall more than 200 centimetre, Meghalaya ध्यान दीजिएगा, मेघालय। और ये जो वेस्टर्न घाट है तमिलनाडु, और ये जो पश्चिमी घाट का ये जो वेस्टर्न घाट है यहाँ भी मोर देन 200 सेंटीमीटर। तो सॉइल कैसी होगी? लेटराइट। यहाँ कौन सी होगी? डिजर्ट। यह है कॉन्सेप्ट नंबर 2। और आपने देखा कि यहाँ पर रेनफॉल दो तरह की बनी हुई है। अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट नंबर 3 कि ट्रांसपोर्टिंग एजेंट के बेस पर सॉइल का फॉर्मेशन कैसे होता है। ठीक है, next concept number 3, origin of soil due to transporting agent. Okay, अब हम लोग देखेंगे यहाँ पर कॉन्सेप्ट नंबर 3। कॉन्सेप्ट नंबर 3, ये कॉन्सेप्ट पढ़ लिया ना आपने अगर, तो सॉइल की फिर कोई किताब की जरूरत नहीं है आपको। ठीक है ना, कोई भी एग्जाम देना आप जेई और एई का, और इस चैप्टर से जो भी ऑब्जेक्टिव आने वाले हैं वो आपके पास होंगे, ये क्लियर है। Concept number 3, origin of soil due to transporting agent. देखिए जनरली आपको जो लेक्चर्स मिलेंगे ना यूट्यूब पर और भी कई जगह, वो सिर्फ यही पढ़ाते हैं कि ट्रांसपोर्टिंग एजेंट के बेस पर कैसे सॉइल बनती है। ठीक है, जो कि एक रट्टाफिकेशन होता है कुल मिला के। बट आपको यहाँ बताऊंगा कि ट्रांसपोर्टिंग एजेंट के बेस पर सॉइल कौन सी बन रही है, कॉमन सी बात है, और दो कॉन्सेप्ट आप पहले ही देख चुके हो। ठीक है, देखिए ये आपके पास एक रॉक है, रॉक से फॉर्मेशन किसका हुआ? सॉइल का। और ये पता आपको वेदरिंग से सॉइल बन रही है, कॉन्सेप्ट क्लियर आपका। देखिए अगर सॉइल का फॉर्मेशन रॉक से हो रहा है, अगर सॉइल अपने ही पेरेंट्स रॉक के पास रुक जाती है, ठीक है, सॉइल चट्टान से टूटी और अपने पिता के पास ही रुकी हुई है, पेरेंट्स रॉक के पास रुकी हुई है, तो सॉइल का नाम बोलेंगे हम लोग रेसिडुअल, जो मैं हल्का सा वहां बताया था, रेसिडुअल सॉइल, ठीक है। और अगर सॉइल का फॉर्मेशन यहां पर हुआ और इसको कोई भी एजेंट उसके ओरिजिनल जगह से ट्रांसपोर्ट करके दूसरी जगह ले गया और यहां पर कर दिया डिपॉजिट, तो ये कहलाएगी ट्रांसपोर्टेड सॉइल। तो कॉन्सेप्ट नंबर 1 और 2 में जो देखे आपने, तो यहां लिख दूं रेसिडुअल सॉइल कौन कौन सी होती है? Black soil, bentonite, red soil और टफ। ये सॉइल कैसी होती है आपकी? कॉन्सेप्ट नंबर 1 से पढ़ा आपने। ये सॉइल कैसी? रेसिडुअल, अपने पेरेंट्स रॉक के पास ही है। सिमिलरली जो आपकी लेटराइट है, लेटराइट सॉइल भी कैसी है आपकी, कैसी है? रेसिडुअल है, क्योंकि वो भी उसी जगह रिएक्शन हुआ, उसी जगह चली गई नीचे। डिजर्ट सॉइल भी कैसी है आपकी? रेसिडुअल है। डिजर्ट सॉइल कौन सी है? रेसिडुअल। अब यहाँ पर लोग बवाल करेंगे कि भाई डिजर्ट सॉइल तो रेसिडुअल नहीं है, वो तो ट्रांसपोर्टेड है। तो उनकी नॉलेज के लिए बताऊंगा मैं कि वो क्यों ट्रांसपोर्टेड में नहीं आती। डिजर्ट सॉइल जो बनी है वो ओरिजिनल क्या है आपकी? कैपिलरी एक्शन से, उसी जगह फॉर्मेशन हुआ। जब इसको कोई सॉइल उठा के ले जाएगा तो बनेगी ट्रांसपोर्टेड, ठीक है। तो यहाँ पर जब रॉक से सॉइल का फॉर्मेशन हो रहा है तो यहाँ पर कुछ एजेंट हैं, कुछ एजेंट जो कि रोल प्ले करेंगे, जैसे फॉर एग्जांपल वाटर, पानी, वाटर में आपका रिवर भी कह सकते हैं, रिवर, वाटर, फिर आपका एयर, ग्रेविटी मतलब गुरुत्वाकर्षण बल, और फिर आपका ग्लेशियर, ठीक है। तो जब बात करते हैं वाटर की हम लोग, कि वाटर इस रेसिडुअल सॉइल को उठा के कहीं और ले गया, इस रेसिडुअल सॉइल को उठा के कहीं और ले गया, बहा के कहीं ले गया, फ्लो करके ले गया, रन ऑफ करके ले गया, तो हम बोलेंगे एलुवियल सॉइल। क्या बोलेंगे हम लोग? Alluvial soil. Alluvial soil का जो एजेंट है वो क्या है? रिवर या फिर वाटर, ये बात, ठीक है ना।
एलुवियल सॉइल में भी रेसिडुअल सॉइल हो सकती है, ऐसा नहीं कि रेसिडुअल सॉइल एलुवियल नहीं हो सकती। भाई अगर काली मिट्टी को एक पानी या नदी बहा के कहीं और ले गई तो क्या बन जाएगी वो? एलुवियल। अगर काली मिट्टी अपने ही पेरेंट्स रॉक के पास है तो क्या बनेगी वो? रेसिडुअल। तो ऑब्जेक्टिव ये आता है कि एलुवियल सॉइल में एजेंट या कौन सा फैक्टर होता है, दो फैक्टर पूछते हैं वो, that is river. जब बात करते हैं हम लोग एयर की, तो एयर सॉरी यहां लिखता है, जब एयर की बात करते हैं हम लोग तो आता है एओलाइन सॉइल। क्या आता है? Aeolian soil. Aeolian soil में एयर क्या करता है कि इस एक सॉइल को दूसरी जगह लेके जाता है। यहां पर बनती है दो तरह की, एक बनती है ड्यून सैंड, ड्यून सैंड को बोलते हैं मोटी रेत। ऐसे पार्टिकल्स जनरली एओलाइन सॉइल कैसे होते हैं? सिल्ट और सैंड के फॉर्म पे। अगर सैंड है तो पार्टिकल्स बड़े होंगे, मोटी रेत होगी, क्योंकि रेत को जनरली बोलते हैं ना कि मुट्ठी बंद नहीं कर सकते आप, मुट्ठी बंद किया तो पूरी रेत निकल जाएगी यहाँ से। तो ड्यून सैंड किसमें आता है? मोटी रेत। और दूसरी जो है वो कौन सी आपकी? LOESS, loess. तो जो ये ड्यून सैंड है और लॉस, इसका ओरिजिनल क्या है? डिजर्ट सॉइल है। लेकिन जब उस सॉइल को ले गया कौन? एयर, तो नाम क्या पड़ गया उसको? एओलाइन। और सॉइल के नाम क्या चेंज हो गए वहां पर? ड्यून सैंड और लॉयस। इसी प्रकार ग्रेविटी देखिए, ग्रेविटी से बनता है आपका कोलुवियल सॉइल। ये इसका क्या है? ग्रेविटी। ग्रेविटी से अगर ग्रेविटी किसी एक सॉइल को दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट कर दे रही है, जैसे माउंटेन है मान लीजिए, कोई पहाड़ है, यहाँ पर एक पार्टिकल है, ये ग्रेविटी से नीचे आ गया, सॉइल कहाँ पे आ गई? नीचे, तो नाम क्या होगा उसका? कोलुवियल। और देखिए इसी को बोलते हैं दूसरा नाम क्या है? टेलस। इसका नाम क्या है? टेलस। और जो सॉइल आएगी यहाँ पर वो कौन सी होगी? टेलस सॉइल। ठीक है, अब बात करते हैं ग्लेशियर। तो ग्लेशियर से कौन सा आपका ग्लेशियर सॉइल आपका है यहाँ पर। Glacier soil due to action of glacier, जब बर्फ पिघलती है तो क्या होता है उसके साथ पानी के साथ मिट्टी बह के आती है, तो यहाँ पर आता है टिल। क्या आता है यहाँ पर? टिल सॉइल बोलते हैं हम लोग। और टिल जो है because of glacier. तो आपने देखा यहाँ पर कोलुवियल सॉइल का नाम क्या? Talus, talus, till, dune sand, loess, ठीक है, एलुवियल सॉइल, एओलाइन सॉइल, ये सब किस में आते हैं? ट्रांसपोर्टेड सॉइल में। और जनरली ये ऑब्जेक्टिव याद स्टार करिएगा इसको, ट्रांसपोर्टेड सॉइल का जो पार्टिकल्स होता है लेस देन 50 माइक्रोन होता है, ठीक है। और दूसरी बात यहाँ पर कि ये सेडिमेंट्री रॉक के होते हैं। किसके होते हैं? सेडिमेंट्री रॉक, क्योंकि सेडिमेंट्री रॉक इग्नियस रॉक के बाद जो चेंज आता है सेडिमेंट्री रॉक से होता है। तो सेडिमेंट्री रॉक्स के ही टाइप्स होते हैं मेनली ये, और इसका पार्टिकल साइज कितना होता है? 50 माइक्रोन से कम। तो आपने देखा एजेंट के बेस पे ट्रांसपोर्टेड सॉइल क्या होती है और रेसिडुअल सॉइल क्या होती है, ठीक है। रेसिडुअल सॉइल वो होती है जो सॉइल रिटेन मतलब रुक जाना ओवर their parent rock, जो अपने माता पिता के पास रुक जाए वो सॉइल क्या होती है, रेसिडुअल, और जो एक जगह से दूसरी जगह चली जाए वो होती है ट्रांसपोर्टेड। और यहाँ से जो ऑब्जेक्टिव आया है previous year, that is geological cycle of soil, geological cycle of soil. ये प्रीवियस ईयर ऑब्जेक्टिव आ चुका है आपके जेई के एग्जाम में। अगर आपने जेई पेपर देखे होंगे प्रीवियस ईयर, तो जियोलॉजिकल साइकिल पूछा गया। पहले क्या होता है, फर्स्ट स्टेप आपने देखा सॉइल का वेदरिंग हुआ, जिससे यहाँ रॉक बना हुआ था, तो ये क्या हुआ, वेदरिंग। वेदरिंग के बाद क्या हुआ, ट्रांसपोर्ट हुई, that is weathering then transported. यहाँ पर क्या हुआ, डिपोजिशन, दोबारा उसको यहाँ, और अगेन क्या होगा, अपहीवल, और ये दोबारा वेदरिंग होगी। तो आप कह सकते हैं स्टेप क्या होता है इसका, पहला step weathering, then transported, then deposition, then upheaval. Upheaval last में आएगा, दोबारा कोई उससे कोई फैक्टर उसको उखाड़ दे, ठीक है ना। तो ये था कॉन्सेप्ट नंबर 3 जहां पर आपने सॉइल देखी। तो 4 फर्स्ट में, सेकंड में 2, और यहाँ पर आपने इतने सारे नाम पढ़े जो कि इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव में आपके ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जनरली आपके एग्जाम में यहाँ से पूछता है, ठीक है ना। तो ये था कॉन्सेप्ट नंबर 3। अब देखेंगे हम लोग कॉन्सेप्ट नंबर 4 कि अब और कौन सा कॉन्सेप्ट है इसके बाद जो सॉइल का फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है। Now move to next concept number 4, that is origin of soil due to salt concentration. नमक के कंसंट्रेशन के बेस पर आप सॉइल को डिफाइन कैसे करते हैं, नमक ज़्यादा है तो क्या होगा, नमक कम है तो क्या होगा, ठीक है, देखते हैं। ओके, अब हम देखते हैं कॉन्सेप्ट नंबर 4। कॉन्सेप्ट नंबर 4 जो है सॉइल का ओरिजिन का, concept number 4, origin of soil, origin of soil due to salt concentration. Concentration of salt के बेस पर आप बता रहे हैं कि सॉइल को कैसे क्लासीफाई किया गया है, ठीक है ना। आप जानते हैं कि पानी कहीं खारा है तो पानी कहीं पे मीठा है, मीठा पानी खारा पानी की बात करते हैं। तो मेन क्या है, सॉल्ट कंसंट्रेशन। तो आपको यहाँ पर सोडियम, कैल्शियम और मैग्नीशियम, ये सॉल्ट देखना है, ठीक है। तीन सॉल्ट को मेजरली आपको फाइंड आउट करना है। जैसे आप इरिगेशन में बात करते हैं, SAR की बात करते हैं, सोडियम एब्जॉर्प्शन रेशियो की बात करते हैं, हाँ, तो अब देखना है यहाँ पे तीन सॉल्ट मेनली, सोडियम और कैल्शियम, मैग्नीशियम। अगर हम लोग बैलेंस ब्रिज की बात करें, बैलेंस की बात करें, हम लोग तराजू की बात करें, देखिए ये एक तराजू है। अगर सोडियम बराबर है, कंसंट्रेशन ऑफ सोडियम बराबर है कैल्शियम 2+ के और मैग्नीशियम 2+ के, तो ये न्यूट्रलाइज कर देंगे दोनों को, ठीक है। इस केस में अगर कोई भी एक ज़्यादा होगा तो सॉइल का फॉर्मेशन अलग होगा। पहली कंडीशन क्या बनती है? पहली कंडीशन ये है कि सोडियम ज़्यादा हो जाए, कंसंट्रेशन ऑफ सोडियम पानी में ज़्यादा हो जाए in terms of calcium 2+ और मैग्नीशियम 2+ के, एक कंडीशन ये है। तो इस केस में सोडियम ज़्यादा है तो पानी कम खारा होगा, पानी मीठा होगा। और इस केस में बनती है आपकी क्या, लेक। कहाँ पर पानी मिलता है? लेक, झील हो गए, तालाब हो गए। लेक और पॉन्ड की बात करें हम लोग तो जनरली जो पानी होता है वहाँ पे सोडियम का कंसंट्रेशन ज़्यादा होता है और कैल्शियम 2+, मैग्नीशियम 2+, ये हार्ड वाटर या फिर जो खारा पानी कम होता है। सेकेंड जो कंडीशन है वो कंडीशन ये है कि कैल्शियम 2+ और मैग्नीशियम 2+ ज़्यादा हो जाए, किससे? सोडियम से। अब पानी क्या खारा होगा। और इस केस में जानते हैं कि जब सॉल्ट कंसंट्रेशन ज़्यादा हो जाता है तो हम बात करते हैं किसकी? ओशियन की। किसकी बात करते हैं? ओशियन, समुद्र की, सी की। आप जानते हैं ना कि समुद्र का पानी खारा होता है क्योंकि वहाँ पर कैल्शियम मैग्नीशियम ज़्यादा होते हैं सॉल्ट। तो मेनली एक क्या है, एक कॉन्सेप्ट है, एक ट्रिक है जो कि आपको समझाने का तरीका है कि पानी में अगर सोडियम ज़्यादा है तो पानी को जो है वो कौन सा है? तालाब और झीलों का। और पानी में अगर कैल्शियम और मैग्नीशियम ज़्यादा है तो पानी क्या है? ओशियन का। और जानते हैं कि ज़मीन जो ज़मीन होती है झील के नीचे, मतलब कोई झील है तालाब के नीचे जो गहराई होती है वहाँ जो मिट्टी होती है सॉइल, वहाँ सॉइल कौन सी मिलती है? लेकेस्ट्रीन। कौन सी मिलती है? लेकेस्ट्रीन सॉइल। ये पूछा गया ऑब्जेक्टिव हमेशा कई बार कि लेकेस्ट्रीन सॉइल कहाँ मिलती है, तो आपको बताना है लेक। कहाँ पर मिलती है? लेक। और जो ओशियन है यहाँ मिलती है आपको मेराइन सॉइल। क्या मिलती है आपको? Marine soil. तो मेराइन सॉइल कहाँ मिलती है आपको ऑब्जेक्टिव में? ओशियन। थोड़ा सा यह बेसिक डिफरेंस है मेराइन और एक सॉइल होती है मार्ल। तो मार्ल सॉइल क्या होती है? ये भी एक समुद्री के जो पास जो मिट्टी मिलती है ओशियन में, वो भी मार्ल है। बट ये क्या है? डिकम्पोजिशन ऑफ, अब डिकम्पोजिशन बोला गया है तो डेफिनेटली या तो बायोलॉजिकल होगा या तो केमिकल होगा। डिकम्पोजिशन ऑफ ऑर्गेनिक मैटर, जैसे कौन कौन से ऑर्गेनिक मैटर, जैसे कि और जो भी समुद्री जीव है, जो भी समुद्री जो एक्वेटिक लाइफ है, जो जीवन है समुद्र के अंदर, जब वो डिकम्पोज, जो मर जाता है, जैसे पेड़ पौधे मर गए, कोई मछली मर गई, या फिर जो भी समुद्री जीवन है, अगर वो मरने के बाद कहाँ जाएगा?
फॉर एग्जाम्पल ये है समुद्र मान लीजिए, तो यहाँ पर एक सिंपल सी बात है कि यहाँ पे एक ऑर्गेनिक मैटर है या प्लांट्स हैं यहाँ पर, ये मरने के बाद कहाँ पे आएंगे, यहाँ पे आएंगे, ये एकदम उसके बॉटम में डिपॉजिट हो जाएंगे। और जब यहाँ पर डिकम्पोजिशन होगा तो यहाँ पर जो सॉइल बनेगी कौन सी होगी, मार्ल। ठीक है, सिंपल सी बात है, मार्ल किस में आती है, केमिकल वेदरिंग में आती है, और मेराइन किस में आती है, फिजिकल वेदरिंग में आती है। ठीक है, बेसिक डिफरेंस है दोनों ही, मार्ल और मेराइन में कंफ्यूजन नहीं होना है। Marl decomposition of organic matter या aquatic life present in ocean, और मेराइन के आपकी जो बीचेस, जो बीच की बात करते हैं, जैसे मरीना बीच हो गया है ना चेन्नई में जो है, तो जो बीचेस होते हैं वहाँ जो आपको मिट्टी मिलती है, बीचेस मिट्टी के पास जो बीचेस में जो मिट्टी मिलती है वो है मेराइन सॉइल। तो आपने देखा कि सॉल्ट कंसंट्रेशन के बेस पर एक तो लेकेस्ट्रीन सॉइल होती है झीलों पर, एक होती है मेराइन। मेराइन और मार्ल में बेसिक डिफरेंस यही है। सिमिलरली एक होती है क्ले, यहाँ पर थोड़ा सा और ऑब्जेक्टिव में आते हैं हम लोग, जिसे बोलते हैं warped clay, WVERVED, warped clay. Warped clay क्या होती है? अल्टरनेट लेयर पर, अल्टरनेट लेयर, एक लेयर किसकी है क्ले की, दूसरी किसकी है सिल्ट की, फिर किसकी है क्ले की, फिर किसकी है सिल्ट की। Alternate deposition of clay and silt layer by layer कहां पर, in lake is known as warped clay. मतलब कि झीलों में एक परत किसकी हो जाए क्ले की, एक परत किसकी हो जाए सिल्ट की। डिपोजिशन कहां पे हो रहा है, लेक में, तो उस क्ले का नाम क्या होगा, वार्प्ड क्ले, ना कि लेकेस्ट्रीन। ठीक है, तो इस बात को ध्यान देना है। तो आपने देखा वार्प्ड क्ले, लेकेस्ट्रीन, मार्ल और मेराइन, ये क्या है आपके, ये सॉल्ट कंसंट्रेशन के बेस पर आपको डिफाइन की गई हुई सॉइल है। ओके, और ऑब्जेक्टिव क्या था यहाँ पर, जब देखिए कंसंट्रेशन हाई होगा, कंसंट्रेशन हाई होगा तो स्ट्रक्चर कैसा बनेगा, फ्लोकुलेंट। कैसा बनेगा, फ्लोकुलेंट। मतलब कि कंसंट्रेशन हाई है सॉल्ट का तो स्ट्रक्चर कैसा बनेगा, फ्लोकुलेंट। कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्ट अगर लो है, मतलब कि कम है, तो स्ट्रक्चर कैसा बनेगा सॉइल का, स्ट्रक्चर ऑफ सॉइल कैसा होगा, डिस्पर्स्ड। कैसा होगा, डिस्पर्स्ड। अब बताइए कि ऑब्जेक्टिव आता है कि फ्लोकुलेंट स्ट्रक्चर किस तरह की सॉइल मिलेगा, तो फ्लोकुलेंट स्ट्रक्चर कहां मिलेगा, जहां पर कंसंट्रेशन हाई है, +2 +2 को यहां पर चार्ज लगा हुआ है, कंसंट्रेशन हाई है यहां पर, तो यहां पर जो मेराइन सॉइल है ये कैसी होगी, फ्लोकुलेंट स्ट्रक्चर की होगी। और जहां कंसंट्रेशन लो है, it means यहां सिर्फ सोडियम +1 एक ही है यहां पर, तो यहां पर जो सॉइल होगी वो कौन सी होगी, डिस्पर्स्ड। तो आप कह सकते हैं कि लेकेस्ट्रीन सॉइल जो है, लेकेस्ट्रीन सॉइल वो कैसी होती है? डिस्पर्स्ड स्ट्रक्चर की होती है। कैसी होती है? Dispersed structure. और जो मेराइन सॉइल होती है आपकी वो कैसी होती है? वो होती है फ्लोकुलेंट। ओके, यहां से क्लियर। और भी ऑब्जेक्टिव आए यहां से, डिस्पर्स स्ट्रक्चर कैसा होता है, फ्लोकुलेंट स्ट्रक्चर कैसा होता है, it means कि ओरिएंटेशन ऑफ स्ट्रक्चर कैसा होता है, कैसा ओरिएंटेशन होता है। तो थोड़ा सा मैं समझाता हूं आपको कि ओरिएंटेशन आप कैसे निकालेंगे। ओरिएंटेशन देखिए, ओरिएंटेशन ऑफ सॉइल पार्टिकल्स कैसा होता है। जब मैं पढ़ाऊंगा आपको एक टॉपिक जो कि soil mechanics में है, क्ले मिनरल एंड स्ट्रक्चर, वहां तो हम डीप बात करेंगे इसकी, बट ऑब्जेक्टिव अगर यहां से आता है तो देखिए, मानिए कि कोई एक पार्टिकल है ए, एक पार्टिकल है बी, तो पार्टिकल का जो ये है इसे बोलते हैं हम लोग फेस। क्या बोलते हैं हम लोग? फेस। इसे क्या बोलते हैं हम लोग? एज। किसी पार्टिकल में ये जो है इसे कहते हैं, जो हॉरिजॉन्टल लाइन इसे कहते हैं फेस, और जो वर्टिकल लाइन इसे एज। सिमिलरली यहां भी क्या होगा, ये कहलाता है फेस और ये कहलाता है इसका एज। तो पार्टिकल या तो फिर ऐसे अरेंज हो सकता है ऐसे, या तो पार्टिकल्स ऐसे अरेंज हो सकता है ऐसे, मतलब ये पार्टिकल ए है बी है, एक अरेंजमेंट इसका ये है। दूसरा पार्टिकल्स का अरेंजमेंट क्या है, ए और बी, इस तरह ज्वाइंट हो सकते हैं, या फिर थर्ड अरेंजमेंट जो है वो फिर पार्टिकल्स का ये हो सकता है, ये ए है और ये बी है, ठीक है ना। देखिए यहां पर एज और ये एज, ये दोनों क्या हुए, इसके एज एज मिल गए यहां पर, तो आप बोलेंगे ये कैसा है, edge to edge, edge to edge orientation. कैसा ये, एज टू एज ओरिएंटेशन। यहां पर देख रहे हैं ये फेस है और ये एज है, तो क्या बोलेंगे आप, फेस टू एज ओरिएंटेशन, ठीक है। और यहां देखिए ये फेस ये फेस, तो क्या बोलेंगे, face to face, face to face orientation. तो जो फेस टू फेस ओरिएंटेशन है ये डिस्पर्स्ड है, मतलब दूर दूर है। ये कैसा आपका, डिस्पर्स्ड। ओके, तो आपने देखा कि डिस्पर्स्ड स्ट्रक्चर कहां बनता है, लेकेस्ट्रीन सॉइल में। अगर ऑब्जेक्टिव आता है कि लेकेस्ट्रीन सॉइल में किस तरह का ओरिएंटेशन होता है, तो आप बोलेंगे face to face orientation. Similarly ये दोनों जो 1 और 2 हैं, ये दोनों कहां मिलते हैं आपको, फ्लोकुलेंट में। कहां मिलते हैं, फ्लोकुलेंट में। और खासकर कौन सा मिलता है? सेकंड वाला, ये बहुत कम बनता है। कौन सा मिलता है? एक फेस टू एज। अगर आता है कि फ्लोकुलेंट स्ट्रक्चर में ओरिएंटेशन कैसा होता है, तो दोनों होते हैं, बट आपको अगर ऑप्शन में दिया है फेस टू एज तो आप पहले इसको टिक करेंगे, प्रेफर करेंगे फेस टू एज। और फ्लोकुलेंट स्ट्रक्चर कहाँ पे होता है? फ्लोकुलेंट स्ट्रक्चर होता है आपका जहां पर सॉल्ट कंसंट्रेशन ज़्यादा है, that is marine soil. तो देखिए डियर, आपने 4-5 तरह की सॉइल यहाँ पढ़ी, 4-5 पहले पढ़ी, तो ओवरऑल आपके पास एक ओरिजिन ऑफ सॉइल मैंने बताया उत्पत्ति कैसे होती है, और क्लासिफिकेशन जो किया गया है volcanic, rainfall, transporting agent, salt concentration, इसके बेस पर, है ना। मैं ये नहीं कहता कि सॉइल सिर्फ यही खत्म हो जाती है, और भी बहुत तरीके की सॉइल होती हैं, जैसे कि लोम हो गई, मुरम हो गई, ठीक है ना। तो लोम, मुरम, जैसे कि ये बहुत सारी सॉइल है। जब मैं आपको इनका ऑब्जेक्टिव कराऊंगा तो डेफिनेटली आपको इनके बारे में प्रॉपरली तरीके से एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। कि अगर इक्वल प्रोपोर्शन में सैंड, ग्रेवल और सिल्ट अगर मिल जाते हैं तो आप कहते हैं कि आपकी मुरम है। लोम में सिमिलरली यही है कि थोड़ा प्रॉपर्टी चेंज है। तो अब हम लोग देखेंगे इसके बाद जो लेक्चर होगा वो ओरिजिन ऑफ सॉइल से आए हुए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर, जो कि जेई में, एई में और भी अदर स्टेट में जो इस टॉपिक से, इस चैप्टर से उठे हुए हैं, वो मैं आपको प्रॉपरली तरीके से एक्सप्लेन करूंगा। ओके डियर, तो ये टॉपिक था आपका ओरिजिन ऑफ सॉइल, जो कि मैंने 4 कॉन्सेप्ट में डिफाइन करने की कोशिश की है, एंड I hope कि आपको समझ में आया होगा। और आप प्रॉपरली इस तरह के नोट्स बनाइएगा, क्योंकि अभी सिर्फ जेई के लिए मैं बता रहा हूँ आपको, और ऐसा नहीं कि जेई में सिर्फ इतना ही पढ़ना है। मैं आपको प्रॉपर नोट्स, पीडीएफ और जितने भी डाउट सेशन क्लासेस में लेता रहूँगा आपकी, जिससे आपको कोई दिक्कत ना हो। एंड अगर आपको पसंद आया लेक्चर तो डेफिनेटली आप इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में इसको फैलाइए ताकि उनको मालूम चल सके कि सॉइल इस तरह भी पढ़ सकते हैं हम लोग। एक वो तरीका नहीं है जो सिर्फ किताब में लिखा हुआ है, ठीक है। और जो नीचे नंबर दिया हुआ मेरा, उसमें आप मुझे कॉल कर सकते हैं। किसी भी तरह की डाउट या क्वेरी अगर आपको है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। और डिस्क्रिप्शन में मैंने टेलीग्राम का और अपने ऐप का लिंक दिया हुआ है, आप उसको भी डाउनलोड कर सकते हैं ताकि आपको पीडीएफ और नोट्स वहाँ पर ईजिली तरीके से प्रोवाइड हो सके। ओके डियर, तो इसके बाद क्लास रहेगी एक ऑब्जेक्टिव क्लास जो भी इस टॉपिक से आए हुए हैं। Then after we start properties of soil, जो कि इसका नेक्स्ट टॉपिक होगा। Thank you so much.